उतर प्रदेश सरकार में अलफ संख्यक कल्यान राजय मंतरी मोहसीन रजा ने मदर्सों को ले कर एक बड़ा बयान दिया। उन्होंने कहा कि मुख्य मंतरी के आदेश पर मदर्सों में फरजी प्रपत्रों के आधार पर नौकरियां ग्रहन करने वालों की जाँच एक सप्था में कारय योजना बना का रिपोर्ट प्रस्तुत करने के आदेश दिये गए। सरकार अनुदान अल्प संख्यक वर्ग के पात्रों के कल्यान हेतु देती है आप पत्रों के लिए नहीं। योगी जी की नेतरतव में उतरप्रदेश सरकार ने मदर्सों को और बहतर किया है। हमने मदर्सों को डिजिटाइस किया है। हमने मदर्सा पोर्टल बना कर मदर्सों को उससे जोड़ा है। जिससे फर्दी चल रहे मदर्सों के विरुद बड़ी मातरा में कारवाई की है। हमने मदर्से की डिग्रियां ओनलाइन की है, पारदर्शिता लाने के हर संभव प्रियास किया है। गुडवक्ता युक्त शिक्षा के लिए सभी बहतर कदम उठाए जा रहे हैं। देखिये जैसा कि आप सभी जानते हैं, आपने भी देखा कि मदर्सों में पिछली सरकार में समाजवादी पार्टी की सरकार के दोरान बड़ी अनिमित्याओं की शिकायते हैं। गई है जिनकी डिगरियां फर्जी पाई जा रही हैं जिनके बारे में बताया जा रहा है कि फर्जी डिगरी के तहट वहां नौकरियां दे रखी हैं मदर्सों ने। कि उनकी जाच करके देखा जाए अगर कोई गलत पाए जाते हैं तो उनके खिलाफ कारवाई होगी जो लोग उसमें लिप पाए जाएंगे उनके खिलाफ भी कारवाई होगी। क्योंकि अलसक्या कल्यान को लेकर बहुत बड़ा धन पूरे उत्तरपरदेश में सरकार के तरफ से दिया जाता है कि उनके उत्थान के लिए उनके खिलाफ के लिए जो पात्र लोग हैं जो योग के लोग हैं वो उसमें छात्र बनें उनके जीवन को आगए बढ़ाएं और ओडने का काम आदरनी योगी जी ने किया है हम ने पारदर्शी कर दी है हमादसे आज हमारे मदरसों में ncrt की पढ़ाई लागू हो गई है हमारे मदरसों में आज अच्छी आधुनिक हो है सारे मदर से आदून की करण के तहट काम कर रहे हैं कंप्यूटरी करण हो गया है सारे मदर से पोटल पर आगे हैं तो अब यह शिचकों को लेकर जो बात उठ रही थी बार-बार उसको लेकर भी एक बार परदा फाश करना है कि सारी चीजे साफ हो जाएं कि कौन मदर्सों में इस तरह की चीजे हैं उस पर कारवाई करते हुए जो पात्र लोग है उनको वहार रखा जाया और जो अपात्र लोग है उनके खिलाफ कारवाई करके उनको जेल भेजने का काम किया जाएगा